हेलो फ्रेंड्स, Rashmi Ki Atrangi Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक ऐसी मीठी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसके लिए गैस भी जलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऐसे ही बन जाती है और बहुत कम चीज़ें इसके लिए चाहिए, सिर्फ दो चीज़। और न मावा डालना है, न चीनी चाहिए, न गुड़ चाहिए। और कोई मेवा अगर आप डालना चाहें, मीठी चीज़ है तो, तो डाल सकते हैं, अथवा वो भी नहीं चाहिए। सिर्फ दो चीज़ों से ये बिल्कुल तैयार हो जाएगी और बहुत ही जल्दी मिनटों में तैयार हो जाएगी और आप कभी भी कहीं भी बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी भी है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, बहुत जल्दी बन जाएगी। वीडियो पूरा वॉच कीजिए तभी आपको अच्छे से बनाना आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये एक कप डेसिकेटेड नारियल है या नारियल का बुरादा कह लीजिए। ये हमने एक कप लिया है, वज़न में 100 ग्राम। और ये है condensed milk. Condensed milk आप कोई भी ले सकते हैं, बाज़ार में कई सारे उपलब्ध हैं। तो मैं इतना डाल के देखती हूँ, इतने में हो जाता है तो ठीक है। बहुत ज़्यादा ना डालें इसको, क्योंकि अगर गीला हो गया तो फिर दिक्कत आएगी। इसको अच्छे से मिलाने की ज़रूरत है। और इसी टाइम मैं अभी जब मिक्स नहीं हुआ है तो मैं इलायची डाल दे रही हूँ जो कि कुटी हुई है टेस्ट के लिए। अगर आप चाहें तो ये भी ना डालें, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मिलाना थोड़ा इजी नहीं होता है क्योंकि ये बहुत ही गाढ़ा और ये बिल्कुल जैसे रेत होती है उसके समान होता है। धीरे-धीरे ही ये आ पाता है। अगर आप चाहें condensed milk घर में बनाना, ये तो मैंने बाज़ार से लिया है, बनाने का मेरे पास टाइम नहीं था इसलिए मैंने बाज़ार से ही लिया है। और अगर आप घर में शुद्ध condensed milk बनाना चाहते हैं कम कीमत पे और एकदम शुद्ध, तो उसकी भी वीडियो मैंने डाल रखी है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूंगी। कोई मेहनत नहीं लगती, वो भी बहुत आसानी से बन जाता है। आप इसको इस तरह से दबा दबा करके ही मिलाएं जिससे कि मिक्स हो जाए अच्छी तरह से। अब इसको चेक करना है। ये देखिए भुरभुरा सा कर लिया हमने। अब इसको चेक करना है और चाहिए या नहीं।
तो ये देखिए, अब मैं ये थोड़ा सा और डाल दूँगी, क्योंकि पूरी तरह से मीठा भी होना ज़रूरी है। इसको मैं इस तरह से निकाल ले रही हूँ। तो एकदम आपने सही नाप डालना है। ये है वन फोर्थ, ये एक कप लिया है हमने, तो इसी का वन फोर्थ यानी कि एक चौथाया मैंने लिया है। कोई भी कटोरी या कोई भी कप से आप नाप सकते हैं। एक चौथाया ले लेंगे तो एकदम सही बैठेगा और सही मिठास भी आएगी और गीला भी नहीं होगा और ना ही ज़्यादा सूखा होगा। आप देख सकते हैं, ये अभी आप देख लीजिएगा, जैसे ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा मैं आपको दिखा दूंगी कि थोड़ा सा भी गीला नहीं हुआ है। मैं स्किप नहीं कर रही हूँ वीडियो को, क्योंकि वीडियो वैसे भी छोटी है, तो आप पूरी तरह से देख लीजिए। चीज़ें बहुत छोटी होती हैं, लेकिन कभी-कभी स्किप कर देने से कोई पार्ट ऐसा मिस हो जाता है जहाँ से कि कोई समझ में नहीं आता, कोई चीज़ अच्छी तरह से समझ में नहीं आती और चीज़ें बिगड़ जाती हैं। तो ये देखिए, ये बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं श्योर हूँ कि ये अच्छे से बन जाएगा। मैं एक प्लेट ले लेती हूँ जिसमें रखना है। तो ये देखिए, आप बड़ा छोटा किसी भी तरह से आप बना सकते हैं। आप चाहें तो हाथ में थोड़ी सी चिकनाई लगा सकते हैं। ये थोड़ी सी मैंने चिकनाई लगा ली है जिससे कि हाथ में चिपके नहीं। और ये थोड़ा थोड़ा सा लेकर इसको बहुत ज़्यादा नहीं दबाना है। और आप इस तरह से गोल अच्छे से, ये जो है इलायची दिख रही है, तो आप बना लें। और इसमें थोड़ी सी कोटिंग कर दीजिए सूखे नारियल की, ये इस तरह से। तो ये सूखा सूखा रहेगा, एक दूसरे में चिपकेगा भी नहीं, चिपकेगा तो ऐसे भी नहीं, और अच्छा भी लगेगा। इसी तरह से हमें सारे गोले बना लेने हैं। एक नींबू का आकार ले लीजिए, या जितना बड़ा या जितना छोटा आपको बनाना है उतना बड़ा आप बना सकते हैं। इसमें कोई वाली बात नहीं है कि आप कितना बड़ा बनाएं। तो ऐसे ही सारा बना लेते हैं, फिर आपसे मिलती हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारा लड्डू बिल्कुल बन के रेडी है।
देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और सिर्फ 100 ग्राम डेसिकेटेड नारियल में ये देखिए ये बन चुका है। कितने करीब 9 हो गए हैं। बीच वाला मैंने बहुत बड़ा सा बना दिया है और एक और छोटा सा बना था वो मैंने हटा दिया है क्योंकि प्लेट में नहीं आ रहा था। तो कुल 10 लड्डू बन गए हैं और कितनी जल्दी बना है और कुछ भी नहीं लगा है। और देखिए ये मैं थोड़ा सा गार्निश भी कर दे रही हूँ, ज़रा सा सुंदर लगेगा। आप भी चाहें तो इस तरह से कर सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी तो है नहीं। ये पूरी वीडियो अगर आपने देखी है और अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमें लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि आने वाली हमारी ऐसी ही जल्दी जल्दी और स्वादिष्ट बनने वाली चीज़ें आपको देखनी है तो इसलिए आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.